हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम बजाज की तरफ से थ्रिवीलर कमर्शियल वीकल्स में आने वाली बजाज मैक्सिमा C के बारे में बात करेंगे बजाज मैक्सिमा C आपको दो इंजन और तीन फ्यूल आपसंस के साथ मिलती है जिसमें पहला इंजन आपका डिजल इंजन रहता है और दूस्ता पेट्रोल प्लस C&G एंजन और फ्यूल्स में यहाँ पर आपको पेट्रोल डिजल और C&G तीन टाइप के फ्यूल्स मिल जाते हैं यहाँ पर हम बजाज मैक्सिमा C के C&G वेरियंट की बात करने वाले हैं तो इस वीडियो में हम इस गाड़ी के फुल टेक्निकल स्पेसिफिकेशन को देखेंगे साथ ही डाइमेंसंस, मैलेच और गाड़ी आपको किस ट्राइस में मिलती है इस सभी के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो में अंतक बने रहिए सबसे पहले मैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में आपको बताऊँगा इस गाड़ी में आपको 4-stroke spark ignition engine मिलता है जो DTSI CNG petrol BS6 engine रहता है यह engine आपको single cylinder engine मिलता है जिसका displacement यहाँ पर 236.2cc का मिल जाता है इस engine के maximum power output के बात करें तो यह engine आपको 7.3kW यानि की 9.8bhp की maximum power generate करके देता है जो आपको 4750rpm में मिलता है वही maximum torque की बात करें तो यह engine आपको 16.5Nm का peak torque 3500rpm में देता है अब आगे इसके gearbox की बात करें तो यहाँ पर आपको 4-speed match gearbox मिलता है जो 4 forward plus 1 reverse gear के साथ आता है बजाज Maxima C में आपको बहुती मजबूत chassis से बना हुआ frame मिल जाता है जो रहता है monocop chassis with central bean welded cross members frame रहता है यह जो frame रहता है यह काफी मजबूत रहता है और गाड़ी को अच्छा खासा payload प्रदान करता है बजाज Maxima C में आपको clutch में यहाँ पर wet multiple plate clutch मिल जाता है और brakes की बात करें तो यहाँ पर आपको hydraulic brakes मिलते हैं जो drum type के रहते हैं अब आगे suspension की बात करें तो यहाँ पर आगे की तरफ helical spring suspension और पीछे की तरफ में आपको rear side में independent suspension मिल जाते हैं अब बजाज के इस 3 wheeler के CNG cylinder की capacity की बात करें तो यहाँ पर आपको 40 liter की water capacity का CNG cylinder मिल जाता है जिसमें एक बार में आप 5.6 kg तक CNG भरवा सकते हैं अगर मैं बात करूँ इस vehicle की performance की तो यह vehicle आपको 18% की gratibility के साथ मिलता है और साथ ही यहाँ पर आपको एक driver के बैठने की सुईदा मिल जाती है और tire size की बात करें तो यहाँ पर आपको 10 inch के size के tires मिल जाते हैं अब आगे बजाज मैक्सिमा सी CNG की weight and dimensions को देखें तो इस vehicle का gross vehicle weight आपको 1250 kg तक का मिलता है और payload यहाँ पर आपको 619 kg का मिलता है अब dimensions की बात करें तो इस गाड़ी का wheelbase आपको 2125 mm का काड़ी की overall length यहाँ पर आपको 3230 mm की मिलती है चोड़ाई यहाँ पर आपको 1493 mm की और उचाई 1818 mm की इस 3 wheeler में आपको मिल जाती है इसके minimum ground clearance की बात करें तो यहाँ पर आपको 195 mm का minimum ground clearance मिलता है और साथ ही 3.24 मेटर के turning circle radius के साथ ही है vehicle आपको मिलता है बजाज की द्वारा इस 3 wheeler में आपको 12 volt या फिर 32 amp hour की battery लगा कर दी जाती है अब इस 3 wheeler की top speed की बात करें तो यहाँ पर आपको 50 km per hour की top speed मिल जाती है साथ ही mileage को देखें तो यहाँ पर आपको 28-30 km per kg का mileage CNG में आसानी से मिल जाता है बजाज Maxima C CNG के extra room price की बात करें तो इस गाड़ी का price 2.64 lakh से शुरू हो जाता है अगर आप इस 3 wheeler का exact price या फिर on road price चानना चाहते हैं तो आप इसके nearest showroom या फिर अपनी नजदी की dealership में contact कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share करना ना भूलें साथ ही वीडियो कैसा लगा comment section में अपना feedback देना ना भूलें अगर आपने अभी तक हमारा चनल subscribe नहीं किया है तो कर लिजिए जिससे कि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो सिधे मिल सकें अब हम आपके लिए facebook पर भी ऐसे ही नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं तो हमें facebook पर follow करना ना भूलें और वीडियो में अंतक बनी रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद